नमस्कार प्यारे बच्चों, आज की हिंदी की कक्षा का विषय है महक। पाठ शुरू करने से पहले चलिए कुछ पढ़ने का अभ्यास करते हैं। आज हम कुछ फूलों के नाम पढ़ेंगे, जैसे रजनीगंधा, मोगरा, जूही, पारिजात, चंपा, रात रानी। एक बार फिर रजनीगंधा, मोगरा, जूही, पारिजात, चंपा, रात रानी। ये सभी फूलों के नाम हैं। आपको भी इन्हें पढ़ने का अभ्यास करना है। अब हम आज के विषय महक पढ़ेंगे। महक मतलब स्मेल। महक दो तरह के होते हैं। कुछ महक हमें बहुत अच्छे लगते हैं और कुछ महक हमें बिल्कुल पसंद नहीं। अच्छी लगने वाली महक को हम कहते हैं खुशबू, और जो बुरी लगने वाली महक होती है उसे हम कहते हैं बदबू। आपको कौन-कौन से महक पसंद है? जी हाँ, फूलों की, खाने की, नहाने के साबुन की और कई तरह के ऐसे महक है जो हमें बहुत पसंद है, उन्हें हम कहते हैं खुशबू। पर कुछ महक जैसे पसीने की बदबू, गंदी जुराबों की, कूड़े की बदबू, ये हमें बिल्कुल पसंद नहीं। ये है बदबू। तो जो महक हमें पसंद नहीं उसे हमें हम कहते हैं बदबू। ये जो फूल आपने पढ़े, फूलों के नाम रजनीगंधा, मोगरा, जूही, पारिजात, चंपा, रात रानी, इन सब के महक हमें बहुत अच्छे लगते हैं, इनमें खुशबू है। तो बच्चों, आज हमने दो तरह के महक के बारे में पढ़ा, खुशबू और बदबू। तो आपको आज अपने पाठ्य पुस्तक के पेज नंबर 48 में ये जो प्रश्न दिए हैं इनके उत्तर लिखने हैं। जैसे अच्छी लगने वाले महक को क्या कहेंगे, बुरी लगने वाले महक को क्या कहते हैं, आपको लिखना है। और आपको ऐसी कुछ चीज़ों के नाम लिखने हैं जिनके महक आपको पसंद है और जिनके महक आपको पसंद नहीं है। तो आप अपने बुक में ही इस प्रश्न का उत्तर लिखेंगे। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।